जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको पाँच महत्वपूर्ण जानकारियाँ दूँगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं, और इसी के रिगार्डिंग कुछ मैसेज है, कुछ लेटर है, वो भी मैं आपको साइड में दिखाऊँगा, वो भी आप चेक करेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि वेलफेयर से जुड़ी नई नई जानकारी आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। सबसे पहली जानकारी, 2006 से पहले ऑनरी नायब सूबेदार को रेगुलर नायब सूबेदार की pension जल्द मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जो 2006 से पहले के ऑनरी नायब सूबेदार है, जिन हवलदारों को ऑनरी ग्रांट हुई है, वो इंतजार कर रहे थे फैसले का कि कब उनको रेगुलर नायब सूबेदार की pension मिलेगी। तो दोस्तों जो आप इंतजार कर रहे थे, जल्द ही वो आपका इंतजार खत्म होने वाला है, क्योंकि दोस्तों कुछ सोर्सेस से पता लगा है कि एएफटी दिल्ली से फाइनल जजमेंट जल्द रिलीज होगा। जैसा आपको पता है कि जो आपका जजमेंट था वो सेव कर लिया गया था, लेकिन अभी निकाला नहीं गया था। तो दोस्तों कुछ वकीलों से पता लगा है कि बहुत जल्द ये निर्णय आपका आने वाला है। तो जितने भी 2006 से पहले के ऑनरी नायब सूबेदार है, फिर उनको रेगुलर नायब सूबेदार की pension मिलेगी। यानी जो OROP 1 की pension ले रहे हैं ऑनरी नायब सूबेदार, या फिर OROP 2 की pension ले रहे हैं ऑनरी नायब सूबेदार, तो फिर उनको रेगुलर नायब सूबेदार की pension मिलेगी। और जब ये फैसला आ जाएगा तो जितने भी आगे OROP आएगी तो फिर उनको रेगुलर नायब सूबेदार की pension मिलेगी। जैसा आपको पता है एक एक दो हजार छह से 30 जून 2014 तक का उनको arrear मिला हुआ है, लेकिन इससे आगे का arrear नहीं मिला, यानी 1 जुलाई 2014 से बाद का उनको arrear नहीं मिला। तो दोस्तों जब फैसला आ जाएगा तो फिर उनको बाकी आगे का भी arrear मिल पाएगा। तो दोस्तों कह रहे हैं कि शायद एक दो दिन तक ये फैसला आ जाए और उम्मीद करते हैं कि इस हफ्ते तक आपको ये फैसला मिल जाए। काफी टाइम हो गया था, सारी सुनवाई हो चुकी थी, लेकिन जजमेंट नहीं आ रहा था। तो उम्मीद है कि जल्दी ये फैसला आपके हक में आएगा। चलते हैं दूसरी जानकारी की तरफ। अब नहीं रुकेगी मार्च की pension, तारीख बढ़ा दी गई है स्पर्श की वेबसाइट पर 30 जून 2024 तक। जी हाँ दोस्तों, काफी पेंशनर कह रहे थे कि सर हमारा life certificate सबमिट तो हो गया, लेकिन वो स्पर्श पे अपडेट नहीं हुआ। हमने कस्टमर केयर से पूछा था, तो क्या हमारी मार्च की pension रुक जाएगी? दोस्तों अब आपको घबराने की जरूरत नहीं है, अब सभी पेंशनर को मार्च की pension मिलेगी जिनका life certificate सबमिट नहीं हुआ है, क्योंकि दोस्तों स्पर्श की वेबसाइट पे अब टाइम बढ़ा दिया है, 30 जून 2024 तक कर दिया है life certificate भरने का टाइम। तो आप 30 जून 2024 तक अपना life certificate सबमिट कर सकते हैं। तो भले ही आपने सबमिट नहीं किया हो या फिर अपडेट नहीं हुआ हो वो स्पर्श पे, कोई बात नहीं, आप आराम से 30 जून 2024 तक सबमिट कर सकते हैं। अब किसी की pension रुकेगी नहीं। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। तीसरी इंफॉर्मेशन, 8 साल से ज्यादा अगर किसी पेंशनर को प्रमोशन नहीं मिलता सर्विस या फिर ड्यूटी के दौरान, तो वो पेंशनर MACP ACP लेने के लिए हकदार होता है। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप एनरोलमेंट होते हैं, चाहे आर्मी में हो, चाहे एयरफोर्स में, चाहे नेवी में, तो अगर सर्विंग पीरियड में अगर आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा, यानी एक ही रैंक में आप 8 साल से ज्यादा गुजार रहे हो, तो फिर आप MACP एसीपी लेने के लिए हकदार होते हो। तो दोस्तों सर्विस के पीरियड में ही आपको MACP या फिर एसीपी दिया जाता है, यानी जब आपका प्रमोशन नहीं दिया गया अगली रैंक में, तो दोस्तों उसके बाद फिर आप एक नेक्स्ट रैंक होल्ड कर सकते हैं MACP या फिर एसीपी लेकर। तो बीच के पीरियड में ही आपको MACP एसीपी दी जाती है, यानी जिस डेट को या फिर जिस मंथ आपकी MACP एसीपी ड्यू होती है सर्विस पीरियड में, तो वो आपको दी जाती है अगर आप एक ही रैंक होल्ड करके रखते हैं कई टाइम तक। तो दोस्तों वैसे इसका जो रूल है वो आठ साल से ज्यादा है कि आठ साल से अगर आपको कोई प्रमोशन नहीं मिला या फिर आपको नेक्स्ट रैंक का बेनिफिट नहीं मिला, फिर आप एसीपी MACP लेने के लिए हकदार होते हैं। 2006 से पहले ज्वाइन हुए सर्विस में, लेकिन रिटायर हुए 2006 के बाद, लेकिन प्रमोशन नहीं मिला नायक से हवलदार में। जी हाँ दोस्तों, आपका चाहे कोई सा भी रैंक हो, जैसे कोई सिपाही भर्ती हुआ 2006 से पहले भर्ती है और 2006 के बाद वो कभी भी रिटायर हो गया, लेकिन सर्विस पीरियड में उसको सिपाही से नायक नहीं बनाया या फिर नायक से हवलदार नहीं बनाया, तो जिस चीज में आपको प्रमोशन नहीं मिला अगले रैंक का, तो फिर उस चीज में आपको MACP एसीपी मिलती है, तो वो फायदा आपको मिल जाता है। तो अगर ऐसा कोई केस है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। चलते हैं अगली जानकारी की तरफ। केंद्र सरकार के एम्प्लॉय के लिए हाउस रेंट अलाउंस की नई दरें जल्द लागू होंगी। जैसा आपको पता है, जैसे आपका डीएडीआर 50% पहुंचा था, तो उसी के साथ साथ जो हाउस रेंट अलाउंस की दरें हैं वो भी चेंज हो गई थी। तो दोस्तों एक्स वाई जेड में जो अब नई रेट आई है वो आई है तीस परसेंट, बीस परसेंट और दस परसेंट। तो दोस्तों ये ऑटोमेटिक आपकी सैलरी में जुड़कर मिलेगा जितने भी केंद्र सरकार के एम्प्लॉय हैं। तो दोस्तों जरूरी है कि इस पे एक ऑर्डर भी रिलीज किया जाए कि 50% होने पर आपकी ये दरें फिक्स हो गई है HRA पे। तो दोस्तों आप यहाँ पे थोड़ा सा वेट करिए, ऑटोमेटिकली ये आपकी चीज बढ़ जाएगी हाउस रेंट अलाउंस के रूप में। चलते अगली जानकारी की तरफ। तलाकशुदा बेटी को फैमिली pension दिलाने के लिए तलाकशुदा बेटी का डिवोर्स माता-पिता दोनों में से एक के जीवित रहते हुए होना चाहिए। जैसा आपको पता है जो डिवोर्सी डॉटर है उसको भी फैमिली pension मिलती है और वो तब मिलती है जब फादर मदर एक्सपायर हुए हो। तो दोस्तों इसकी एक गाइडलाइन है, इसका एक रोल है कि जो बेटी है अगर वो तलाकशुदा है तो उसका तलाक होना चाहिए या फिर वो प्रोसेस होना चाहिए या फिर उसके जो कागजात हैं वो प्रोसेस होने चाहिए फादर मदर के रहते हुए, माता पिता के रहते हुए। यानी फादर की डेथ हो चुकी है और अगर मदर जीवित है, माता जीवित है, तो अगर उनके जीते जी डिवोर्सी का केस फाइल हो रखा है या फिर कागज प्रोसेस कर रखे हैं, तो उस केस में भी माता जी के मरने के बाद डिवोर्सी डॉटर को फैमिली pension मिल जाएगी। कई ऐसे डिपार्टमेंट हैं जो मना करते हैं कि आपका जो डिवोर्सी का केस चला, तलाक का जो केस चला, वो फादर मदर के मरने के बाद चला, तो इस वजह से आपको फैमिली pension अलॉट नहीं होगी। तो दोस्तों ऐसे जितने भी डिवोर्सी डॉटर है, तलाकशुदा लड़की है, उनको फैमिली pension लेने के लिए अगर फादर की डेथ हो गई है और अगर मदर जीवित है तो जीते जी एक वो कागज बनवा लेंगे या फिर एफिडेविट बनवा सकते हैं कि मेरे जीते जी मेरी बेटी का डिवोर्स केस फाइल हुआ और ये केस प्रोसेस में है, तो मेरे मरने के बाद फैमिली pension मेरी बेटी को मिले। तो दोस्तों वो कागज फिर आगे बहुत काम आता है, फिर वो कागज बेटी को फैमिली pension दिलाता है जो तलाकशुदा बेटी है। तो दोस्तों इस तरीके से कार्रवाई होती है, यानी फादर मदर के रहते हुए तलाकशुदा बेटी का केस चला हुआ होना चाहिए, कागज प्रोसेस होने चाहिए तलाक के, तब फैमिली pension सही से ऑथराइज होती है। तो दोस्तों ये कुछ इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई। इसके रिगार्डिंग आपको और कुछ पूछना हो तो आप नीचे comment कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि नई नई जानकारियां आपके वेलफेयर से जुड़ी हुई आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.